मुझे ये बताइए कि आ, ये आठ साल की उम्र में प्रॉपर एकदम अस्सी साल के गुरु से, वो भी इतने मतलब भारतीय शास्त्रीय संगीत के सबसे प्रतिष्ठित घरानों में से एक ग्वालियर घराने के गुरु से संगीत सीखना, तो बचपन में शिकायत बदमाशी बदमाशी करने का कोई मौका मिला नहीं या करते नहीं थे बदमाशी? मतलब गुड बॉय थे या एकदम, या म्यूजिक की वजह से कुछ कर ही नहीं पाए?
<laughs> नहीं नहीं, वैसे भी गुड बॉय थे हम, और बदमाशी करनी होती थी वो तो स्कूल में होती थी, स्कूल तो छूटता नहीं था, क्योंकि हमारे पेरेंट्स का ये तकाजा था कि दोनों करना है, ये नहीं कि आप गा रहे हो तो उसके उसका कुछ कंसेशन आप स्टडीज में लो, या स्टडीज कर रहे हो तो उसका कुछ कंसेशन गाने में लो, उधर भी अच्छा ही काम करना था। तो पहले पांच में हमारा उधर भी नंबर आता था स्कूल में। और आ, हम मुझे याद है बहुत देर उस समय रात को महफिलें होती थी, नौ साढ़े नौ बजे तो कार्यक्रम चालू हो जाता था, और एक आर्टिस्ट करीब करीब चार साढ़े चार घंटा गाते थे और लोग बैठ के सुनते भी थे, तो तो होते कभी सुबह के दो बज जाते। तो हम, मैं और मेरी माँ अकेले टाइम पे, I am talking about some thirty years back, घर आते थे वापस, और सुबह सात बजे की स्कूल होती थी। तो there were no concessions, but जहाँ मस्ती जो बचपन की होती थी वो तो हमने वो भी किया, भी किया, पढ़ाई भी की, सब कुछ किया।
अच्छा pushkar जी, ये भी बताइए कि आ, ऐसी कोई परंपरा तो आ, परिवार में थी क्या संगीत की? मतलब एक तो होता है कि संगीत का शौक होना और आ, जिसको हम बहुत प्रचलित भाषा में कहते हैं कि आ, तानसेन ना सही कानसेन घर में होते हैं कई लोग, तो एक तो वो होता है। दूसरा ये होता है कि घर में आ, उस तरह से परंपरागत तालीम का सिलसिला भले ना रहा हो लेकिन संगीत रहा हो। आपके परिवार की पृष्ठभूमि में ऐसा कुछ था क्या?
आ, मेरे परिवार में दोनों तरफ से गाना बकायदा किसी ने सीखा नहीं था, आ, या गाने की तालीम तो वैसे ली नहीं थी, मैं नहीं बिलोंग करता, पर दोनों तरफ से बहुत सभी फैमिली मेंबर्स को गाने की आ, अच्छा गाना सुनने की आदत थी, अच्छा गाना अप्रिशिएट करते थे। और कानसेन, उसमें से कुछ लोग तो कानसेन जरूर थे, और सबसे बड़ी कानसेन तो मेरी माँ थी, क्योंकि उन्होंने अगर ये जल्दी स्पॉट नहीं किया होता मुझे कुछ टैलेंट है ऐसे करके, मेरा सीखना होता। तो <clears throat> मेरी माँ का कंट्रीब्यूशन काफी है इसमें। और मुझे याद है कि स्कूल के टाइम पे हम लोग उस टाइम पे बहुत कॉम्पिटिशन्स हुआ करती थी, पुणे, मुंबई और सांगली, इचलकरंजी, महाराष्ट्र में कई जगह पे, कोल्हापुर। तो हम लोग जैसे आजकल के बच्चे पार्टी हॉपिंग करते हैं, एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी, फिर तीसरी पार्टी। वैसे हम लोग उस टाइम पे कंपटीशन हॉपिंग करते थे कि यहाँ की पुणे के वहीं तो सांगली गए, फिर वहां से कोल्हापुर गए, वहां से मिरज गए। और उस दौरान कैसेट का जमाना था, तो नाट्य संगीत और बाद में फिर classical का कॉम्पिटिशन होते थे। तो एक एक गाना, अच्छे अच्छे गाने चुन के मुझे my mother used to give, और उनको कैसेट को बिल्कुल आगे पीछे आगे पीछे घिस घिस के हम उसको तैयार करते थे। आ, किसी का ऐसे ऐसे नहीं थे वो गाने, या नाट्य संगीत में किसी से बाकायदा सीखा नहीं था, पर कैसेट सुन सुन के और सभी कंपटीशन में फिर नंबर लाते लाते हम लोग ऐसे <laughs> मजा आता था उस टाइम पे। वो वो भी एक मज, माने मस्ती के लिए हमारे, that was an avenue for us actually. और समझता भी था कि आ, हम कहाँ खड़े होते हैं। आ, इतने जब बाकी लोगों का भी सुनते थे कंपटीशन में, ऐसा नहीं कि अपना आ, नंबर आया और अप, अपना गाना गाया और आ, गा के चले गए, ऐसा नहीं होता था। हम सभी का गाना सुनते थे और सभी से कुछ ना कुछ आ, सीखते जरूर थे।
एक आ, मौका होता है आ, pushkar जी, ये हमारा जो interview series है जो हम आ, पिछले दो ढाई साल से चल रही है, और उसमें हम हमेशा अपने मेहमान से ये गुजारिश करते हैं कि वो अपने आ, इस इंटरव्यू के दौरान अपने गुरुओं को भी याद करें, अपने गुरुओं को इसलिए याद करें कि उन्होंने ही गढ़ा। और आपने अपने पहले गुरु के बारे में हमें बताया विस्तार से कि किस तरह से मतलब लगभग लगभग दस गुना उम्र का फर्क था, प्लस वो जिस घराने से थे उसका भी आपने जिक्र किया। लेकिन थोड़ा आ, सिलसिलेवार तरीके से उसके बाद भी बताइए कि किस तरह से आपके और गुरु आपके आ, आप उनके जीवन में आए कह लें या वो आपके जीवन में आए, लेकिन अल्टीमेटली एक कलाकार गढ़ा गया।
जी जरूर। तो पिंपळखरे गुरुजी तो पंडित विनायक विनायक बुवा पटवर्धन के शिष्य थे और कुछ सवाई गंधर्व जैसे भी उनको तालीम मिली थी। तो उनसे करीब आठ साल सीखने के बाद आ, ऐसे हमें लगने लगा कि थोड़ा परफॉर्मिंग आर्टिस्ट जो है आ, उनके पास जाकर आ, सीखना अच्छा होगा, क्योंकि एक परफॉर्मेंस आर्ट की कला अलग होती है, आ, तो वो भी थोड़ा आ, सीखना चाहिए। तो आ, एक कंपटीशन में जो जिसका मैं जिक्र कर रहा था अभी, ऐसे ही एक कंपटीशन में आ, विजय कोपरकर जी ने मेरा गाना सुना था और उन्होंने मेरी माँ को उस वक्त कहा था कि इसको आ, मैं सिखाना चाहूँगा। आ, तो he was himself learning then, वो उनका एम ई मेटलर्जी उस वक्त चल रहा था। तो मेरी माँ ने कहा कि आपका खुद का एजुकेशन के पहले ख़त्म हो जाए, then उसके बाद हम ज़रूर आएंगे। तो उस अकॉर्डिंग टू that Pandit Vijay Sardesh Pandit Vijay Koparkar ji के पास आ, मैं तालीम लेने लगा। तो वे शिष्य रहे हैं पंडित जितेंद्र अभिषेकी और डॉक्टर वसंतराव देशपांडे जी का।
आ, तो उनसे भी अगले आठ साल आ, उनसे मैंने तालीम ली। तो वो काफ़ी दूर रहते थे पुणे से। आ, वो भी एक बताने जैसी चीज़ है आजकल के बच्चों के लिए एक्चुअली कि धायरी करके यहाँ से पुणे से काफ़ी दूर, आ, माने उस जमाने में तो वो गांव ही था, अभी कॉरपोरेशन के लिमिट में आ गया है, बट उस जमाने में वहां पर जाना हो तो दो तीन बसें चेंज करके आ, जाना पड़ता था, और लाइसेंस नहीं था उस वक्त टू व्हीलर चलाने का। तो रास्ते लोनली थे, स्ट्रीट लाइट्स नहीं हुआ करते थे, तो बिल्कुल माने गांव में जैसे वो रहा करते थे। तो वो कीचड़ हो, दलदल हो, बारिश हो, आ, आ, कुछ भी हो, हमारे जो दिन थे वो कभी चूकते नहीं थे। तो ऐसे आठ साल उनसे तालीम ली और उनसे जो आ, जिसको संगीत का माल मसाला कहते हैं, number of raags, number of bandishes, वो उनसे मुझे काफ़ी काफ़ी राग, काफ़ी बंदिशें, क्योंकि अभिषेक जी के पास आप जानते हैं कि कितना बड़ा संग्रह था, आ, तो उनसे उसी परंपरा में से मुझे भी काफ़ी सारा वहाँ से मटेरियल मिला। फिर आ, ये सब होने के बाद ऐसे लगा कि कहीं अपना संगीत रुक गया है, अपना माने मेरा, कि कहीं कुछ दूर का दिख तो रहा है आ, पर समझ में नहीं आ रहा कि वहां कैसे जाएं। क्या जहां पे मैं हूँ वही संगीत है या इससे परे भी कुछ है? तो थोड़ा एक जो आर्टिस्ट का एक डायलेमा होता है creative, I also went through that. और उस दौरान मेरे हाथ में एक किताब आई जिसका it's a verbatim translation of not translation, transliteration of one of Kumar ji's workshops that he did in Vashi. तो वाशी में कुमार जी ने एक वर्कशॉप किया था, तो उसका वो वर्बैटिम ट्रांसलिटरेशन है, उसका नाम है मुक्काम वाशी, काफी मराठी में प्रसिद्ध बुक रही है। तो वो मैं पढ़ते गया पढ़ते गया और ऐसे लगा कि ये तो कुछ अलग है, ये कुमार जी की दुनिया कुछ अलग है, ऐसे संगीत की तरफ हमने तो कभी देखा ही नहीं, आ, इसको जानना चाहिए, ये विचारों को हमें जानना चाहिए, क्योंकि वो बुक तो पढ़ते लगता है कि हमको समझ में आती है, बट वो समझ में नहीं आती जब तक उसको डिकोड करना पड़ता है बुक को एक्चुअली, क्योंकि कुमार जी <laughs> उसमें एक स्तर पे बात कर रहे हैं, बाकी के ऑडियंस एक दूसरे स्तर पे है, आ, तो उसको समझना थोड़ा कठिन हो आ, होता है। तो आ, मेरे फ्रेंड फिलोसोफर गाइड मेरे बहुत बुजुर्ग हैं मुझसे, सीनियर कलाकार, हारमोनियम वादक डॉक्टर अरविंद थत्ते, जो मेरे बचपन से मेरी उन्होंने पूरी मेरा ट्रेजेक्टरी देखी है।
तो उनसे मैंने बात की और वो बोले कि विजय सरदेशमुख जी के पास आप जाइए, वही हैं जो आपको इसको डीमिस्टिफाई और डिकोड कर सकते हैं। तो विजय जी के मैं विजय जी के पास गया और he thankfully agreed to have me as as his disciple. पर वो काल मेरे लिए बहुत मुश्किल का काल था। उसके उन्होंने हाँ तो कर दी, हमने तालीम भी चालू कर दी, पर ऐसी तालीम होगी मालूम नहीं था, क्योंकि आप मा, मानिए या ना मानिए, मैंने उस सिक्सटीन इयर्स तक मेरी तालीम हो गई थी, मैं अच्छा खासा गा रहा था, प्रोग्राम्स हो रहे थे, सब कुछ हो रहा था। उसके बाद जब विजय सरदेशमुख जी के पास मैं गया तो अगले छह महीने उन्होंने सिर्फ मुझे सा लगाने के लिए कहा, और वो भी मेरे साथ छह महीने सिर्फ सा लगाते थे। एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, मुझे लगा ये क्या हो रहा है, <laughs> इतने साल हम सीखे, अब, अब क्या हमें अब सा लगाना भी नहीं आता। तो ऐसे बहुत सिलसिला चला, हफ्तों हफ्ते चले गए, महीने चले गए, छह महीने चले गए। छह महीने के बाद एक दिन, एक क्षण मेरा सा ऐसे लगा कि उनकी आंखों में एक चमक मैंने देखी। छह महीने के बाद ही smiled and even I realized at that point कि इतने साल शायद मैं सेंटर ऑफ the note जिसको कहते हैं ना, बुल्स आए, वो सा के केंद्र बिंदु में मैं कभी गया ही नहीं था, वहां पे कभी पहुंचा ही नहीं था। और वो सा का जो प्रकाश आ, फिर पड़ा, जो दिखाई दिया, वो मैं वो क्षण अविस्मरणीय है, उसको बयां करना शब्दों में बयां नहीं कर सकते उसको। तो दो six months were very difficult for me. उस दौरान हमने काफी गुरुजी से बातचीत मैं करता था, मुक्काम वाशी मैंने उनसे पूरा डिकोड कराया और ये इधर उधर की गाने के ऊपर बहुत हम बातें करते थे। तो उनसे आ, उस दौरान काफी कुछ एक अलग ही नजरिया मुझे संगीत की तरफ देखने का मिला। And then it was very easy for me, then it was almost like a fish sticking to water, क्योंकि सोलह सत्रह साल जो सीखा है उसको पूरा घिस के अनलर्न करके, जो हम जैसे मराठी में कहते हैं कि पाटी कोरी करने, जो स्लेट होती है, completely to wash that slate clean and to learn something new, it's it could go either ways, it's a very dangerous proposition.
बट वो छः महीने के बाद मुझे कुमार जी <clears throat> क्या है, आ, उनकी फिलॉसफी क्या है, आ, उनका संगीत के देखने का दृष्टिकोण क्या है, उनकी गायकी क्या है, आ, विचार क्या है, ये पूरे मुझे समझ में आ गए। और फिर बिल बिल्कुल मुश्किल रही नहीं, क्योंकि कुमार जी जैसे कलाकारों के तरफ जाना ये बहुत डेंजरस हो सकता है, आ, क्योंकि अगर वो ठीक से नहीं समझें आपको तो ना घर के ना घाट के ऐसे हो सकता है गायकी की दृष्टि से। तो फॉर्चुनेटली मेरे साथ वैसा नहीं हुआ। जो भी मैं सीख पाया हूँ वो विजय जी की कृपा से और उन्होंने जो मुझे दृष्टि दी है आ, इसकी वजह से ये हो पाया। उसके बाद Kumar ji was not a difficult area for me, बहुत स्वाभाविक आ, हो गया मेरे लिए उनको समझना, और आगे की जो जर्नी थी वो बहुत ही सरल हो गई मेरे लिए। तो चार पाँच साल में उनसे सीखा। फिर उस आ, उसके बाद मैं कुमार जी के एक और शिष्य जो पुणे में हैं, डॉक्टर सत्यशील देशपांडे, पंडित सत्यशील देशपांडे, उनके पास भी मैं पिछले कुछ सालों से उनसे भी तालीम ले रहा हूँ। उनसे भी एक अलग दृष्टि मुझे मिलती है और अभी भी मैं उनके पास जाता हूँ।
पंडित सत्यशील जी का बड़ा स्नेह रहा है हमारे इस हमारी संस्था के प्रति, और उनका भी इंटरव्यू हम इस प्लेटफॉर्म पर कर चुके हैं। कुमार जी के लिए आपने बिल्कुल सही कहा कि कुमार जी को समझना इतना आसान नहीं है, क्योंकि अमूमन ये एक धारणा सी है कि अगर आपको भजन सुनने हैं तो आप कुमार जी का उड़ जाएगा हंस अकेला या हीरना या जितने भी उनके लोकप्रिय भजन हैं, लेकिन कम ही लोग ये समझ पाते हैं जो थोड़ी गहराई में जाते हैं कि कुमार जी ने ये भजन शास्त्रीय गायकी में अपना नाम बहुत ऊपर तक ले जाने के बाद गाए हैं। वो बहुत पक्के शास्त्रीय गायक, आप उनके उनकी बंदिशें, उनकी रागें सुनिए जाकर ढूंढकर, और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि भजन गायकी उनकी शख्सियत के या उनके पूरे व्यक्तित्व का एक एक हिस्सा भर थी, सिर्फ वही हिस्सा नहीं थी। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और दो हज़ार चौदह से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।